असलाम अलेकुम एवरीवन कैसे हैं आप सब उमीद करती हूँ कि बिल्कुल ठीक होंगे आप सब मैं भी ठीक हूँ आप सब की दूआओं की वज़े से वेलकम बेक टू अरीज की दुनिया वेलकम बेक टू माइ व्लॉग्स गूड मॉर्निंग नए दिन नई उमीद के साथ मैं करने लगी हूँ अपना व्लॉग शुरू तो जी ये था सुबार का टाइम और यहां पर मैं कर रही थी नाश्टा और आज ना मैं नाश्टे मिल रही हूं अंडा और साथ में मैं एक रोटी ली है साथ में चाय है और मेरा बहुत पंज़ेद की एरे के सींट करके रहती हूं तो सबसे पहले बारी है पालग की और स्पिनेछ की यहां पर मैं पालग को अच्छी तरीके सेव करही हूँ Gulf कर कर रही हूं और से थी पालग को मैं आच्छी तरीके से वाष कराऊंदिछांगी ट verr में आपकिन सब्सक्राइब की जाएब कुछा है एक दो का कि रहता है जाना है सब्सक्राइब करते हुए को धाय। लिकाने पाम में पॉइल कि रखेंग की बनाती हुए तो इसल्दी की बनाती है। तो जी यहां परना में सबजी आपको वन बाय वन करके दिखा रही हूं सैलिट के लिए भी हमने सबजी अमंगवाई हैं और साथ में पूल गोबी भी है और साथ में उसके साथ बहुत ज़्यादा अच्छे हमें कैपसिकम मिल गए हैं चाइनीज में बहुत ज़्यादा शौक से बनाती हूं और हमारे घर में बहुत ज़्यादा शौक से काया जाते हैं और पुला में भी बहुत ज़्यादा अच्छ हैं सब्जियां बहुत ही जादा फ्रेश हैं और सब्जियों को ना में बॉक्स में रखके फिर्ज में रखती हूं और इसे बहुत ही जादा अच्छा हो जाता है फिर्ज में जगा भी हो जाती है और सब्जियां भी सैट करके में रख देती हूं सोचा था कि थोड़ा सा व्ल मेरे पास बहुत ही जादा है अगर आपने वह नहीं देखे तो आप देखें मुझे यकीन है आप बहुत ही जादा एंजॉय करेंगे दोजी सबजीयों को ना मैं ऐसे ही और नाइज करके फिर्ज में रख देती हूँ और साथ में भीनटी भी है जो बहुत ही ज़ादा आची लगती है तारी सबजीयों मैं आपको दिखा दी है अब बारी है सब्सकेट को सैट करके रखने की और साथ में ना यहां पर पालक बॉ कि नाश्ता सबी का औरे म diary वायती मेरा साथ, बार 楽म स्वानीrie आक δεν करने दोराइन है। यह स्वाइटी है जो को इसमें भीमे करें नाश्ता, जो कई समधे Колई तरह स्वा सुख़छाएं। चां से लौिपंगी तरी के रख़ए दिशाये month यहां पर तरू पहुंगी। अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं और अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें अगर विडियो पसंद आए तो लाइक करें बेल के नोटिफिकेशन को दबा दें ताके मेरे नए आने वाले व्लॉग्स आपके पास आ सकें मेरे जो व्लॉग्स हैं वो अपनी फैमिली और फ्रेंड्स में शेयर करें थैंक यू सो मच तो जी आतना रात के जिनर में मैं बना रही हूँ चिकन कड़ाई जो बहुत ही ज़्यादा जबरदस्त बनती है और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है चिकन को मैंने डिफ्रोस्ट करने के लिए रख दिया था और साथ में जब चिकन सेट हो गया था उसके बाद ना मैंने चिकन को कड़ाई में शामल कर दिया है साथ मैंने मैंने टमाटर शामल कर दी है और साथ मैंना मैंने लेसन शामल कर दी थी नमक पे ने हस्पे जरूरत रखा था और पिर मैंने चिकन कड़ाई को कवर करके रख दिया था और cover करने के बाद 10 मिनट तक अची तरीके से cover कर दिया था और फिर मैं आ गई थी kitchen में, यहां पर मैंने देख लिया है chicken हमारा अची तरीके से गल चुका है और साथ में tomato भी अची तरीके से गल चुके है उसके बाद बारी है, हमें cooking oil चाबल करना है और कुकिं理 के बाद हमें अची तरीके से बुनाई करनी है अब बहオli dang करना और कषाली ना विला विलोई आपनाइगा, विलोई चीकन-कड़ाई यहां पर मेने तोड़ा सादी ओधरा है ऐल कोटिकिन आइल स्वारा Québec करती है कि डीन की अपर बुनाई कर दी कहलें कि जरूँ है। कि नभी जरूट होती है, नभी जड़ा पोद में फ़ेरा समस्दील कर दीकिशा रभी जोर। टमाटर तो अच्छी तरी से गल चुके हैं और साथ मेना मैं शामिल करूंगी कसूरी मैथी और इसे बहुत बहुत ही ज़ादा अमेजिग टेस्ट आता है चिकन कड़ाई का नेशनल कीना मैंने लिए है कसूरी मैथी वो मैं एड़ कर रही हूँ साथ मेना यहां पर योगर्त भी एड़ी जोगर्त भी एड़ी ड़ी से बहुत जादा अच्छा टीस्ट याथया चिकन कड़वार आता है छिकन कड़ाई ना चाहिए तोड़ी सी मैने ड़ी भी शामिल पाता है धटा करहाई me और साथ मेना यहां पर मैंने कसूरी मैथी एड़ कर दी है और अची तरीके से बोनाई कर रही हूं और साथ मेना आज मैं खाऊंगी रोटी के साथ और बस मेरा दिल चाह रहा था कि आज मैं चिकन कड़ाई रोटी के साथ खाऊं या नान के साथ काऊं लेकिन आज मैंने खाई ये रोटी के साथ और साथ मैंने राइता भी बनाया है जो बहुत ही जादा चिकन कड़ाई में अच्छा लगता है चिकन कड़ाई के साथ अच्छा लगता है साथ में मैं हरी मिट शामिल करें हूँ हरादानिया शामिल करें हूँ पिसा हुआ गरम मसाला शामल करें हूँ क्योंकि ये एंग में ही चीजें बहुत ही जादा अची लगती है और फ्लेवर भी बहुत बहुत ही जादा आस्सम देती है तो जी डिनर मैंने टेबल पे लगा दिया है अब हम साथ मिल के घरवाले यहां पर डिनर कर रहे हैं और यहां पर मैंने अपने लिए प्लेट बनाई है थोड़ा सा मैंने रायता लिया है और साथ में सालन है रोटी है और अलहमदिल्ला से आज का डिनर बहुत ही मज़दार सा यहां पर मैं खा रही हूँ ये न आप रेसे पी ज़रूर ट्राइ कीजेगा और मुझे कमेंट्स बॉक्स में आके ज़रूर फीडबैक दीजेगा तो जी ये था मेरा आज का व्लाग आज की डेली रुटेन उमीद करती हूं कि आपको ज़रूर पसंदाई होगी अच्छा चलती हूं दौा में याद रखिएगा अपना और अपने घर्वालों का ख्याल रखिएगा मिलते हैं अगले व्लाग में अला हाफिज